Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए स्वेटर का ब्यूटीफुल पैटर्न लेके आई हूँ। ये बुनना बहुत इजी है। ये लेडीज़, किड्स, जेंट्स सबकी स्वेटर में डाला जाने वाला पैटर्न है। ये फोर रो पैटर्न है। अब मैं इसको बुनना स्टार्ट करती हूँ। तो मैं फर्स्ट रो अब यहाँ से डालना स्टार्ट करूँगी। जैसे यहाँ पर पैटर्न निकाला है वैसे ही यहाँ पर डालूंगी। पहला फंदा इसको स्किप कर लिया। अब धागा फ्रंट साइड को ले आके आगे का फंदा नहीं बुनना है, इसको बिना बुने उतार लेना है और इसके आगे एक जाली वाला फंदा निकालना है और आगे के दो फंदे उल्टे बुनने हैं। आगे वाला फंदा भी बिना बुने उतार लेना है और इसके ऊपर से एक जाली वाला फंदा निकालना है, फ्रंट साइड को ले आना है। आगे के दो फंदे इनको घटा देना है और इनसे एक फंदा निकाल लेना है। आगे वाला फंदा बिना बुने उतार लेना है और इसके ऊपर से एक जाली वाला फंदा निकालना है। आगे के दो फंदे घटा देने हैं और इनसे एक फंदा निकाल लेना है। ये जो हम दो फंदे घटा रहे हैं इसकी भरपाई ये जो जाली वाला फंदा है ये कर रहा है। आगे भी ये बिना बुने ही फंदा उतारना है और इसके ऊपर से एक जाली वाला फंदा निकालना है। आगे के दो फंदे इनको घटा देना है और इनसे एक फंदा निकाल लेना है। आगे वाला फंदा बिना बुने उतारना है और इसके ऊपर से एक जाली वाला फंदा निकालना है और आगे के दो फंदे घटा देने हैं और इनसे एक फंदा निकाल लेना है। तो लास्ट में हमने फंदे घटाए हैं और फ्रंट में बिना बुने फंदा उता, उतारा है और इसके साथ एक जाली वाला फंदा बनाया है। ये फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है। सेकंड रो बैक साइड। तो बैक साइड में हमने सभी फंदे उल्टे ही बुनने हैं। जो ये जाली वाला फंदा है वो भी बुनना है उल्टा ही और बाकी के फंदे ये भी उल्टे ही बुनने हैं। अब थर्ड रो फ्रंट साइड, तीसरी सिलाई चली है, इसमें पहला फंदा स्किप कर लिया और धागा अपनी साइड को लिया के फ्रंट साइड को लिया के। फर्स्ट रो में हमने ये वाला फंदा नहीं बुना था, आप इसको बुनना है और इसके आगे वाला फंदा दो से एक फंदा निकाल लेना है और इससे आगे का फंदा नहीं बुनना है, इसको बिना बुने उतार लेना। इसके ऊपर से एक जाली वाला फंदा निकालना है और आगे के दो फंदे घटा देने हैं, दो से एक फंदा निकाल लेना है। आगे वाला फंदा बुनना नहीं है, इसको हम ऐसे भी लेके जाली वाला फंदा ऐसे भी डाल सकते हैं और आगे के दो फंदे दो से एक फंदा निकाल लेना है।
आगे का फंदा बुनना नहीं है, इसको बिना बुने उतार लेना है और इसके ऊपर से एक जाले वाला फंदा निकालना है और आगे के दो फंदे घटा देने हैं, दो से एक फंदा निकाल लेना है। आगे का फंदा बुनना नहीं है, इसके ऊपर से एक जाली वाला फंदा निकालना है, लेकिन जो लास्ट फंदा इसको हमने सीधा बुनना है, फ्रंट साइड है, लेकिन यहाँ से धागा ले जाके इसको ऐसे बुनना है। ये जाले वाला फंदा भी पड़ गया। अब फोर्थ रो बैक साइड, तो बैक साइड में हमने सभी फंदे उल्टे ही बुनने हैं, जाली वाले फंदा भी और दूसरे फंदे भी। जैसे हमने सेकंड रो लगाई है वैसे ही फोर्थ रो लगानी है। पैटर्न अच्छे से निकल गया, जैसे नीचे फोर रो लगाई है वैसे यहाँ पर लगाई है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा बुना हुआ डिज़ाइन पैटर्न पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें। Thank you.